हेलो गाइस, तो आज हम बनाने जा रहे हैं chatpati bhelpuri. सो अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो देर किस बात की, जल्दी से कर दीजिए। सो भेलपुरी बनाने के लिए मैंने लिए हैं दो कप murmura यानी पफ्ड राइस। ये murmura दो तरीके के आते हैं, एक बहुत ज़्यादा फूले हुए और एक थोड़े कम फूले हुए, लेकिन इसके लिए आप ज़्यादा फूले हुए लें तो बेटर होता है। इसमें मैं ऐड करी बॉईल किए हुए आलू, चॉप्ड अनियंस यानी प्याज, चॉप किए हुए टमाटर यानी टमेटोज़, थोड़ी सी ग्रीन चिलीज़ यानी हरी मिर्ची, नमक यानी सॉल्ट, लाल मिर्ची पाउडर यानी रेड चिली पाउडर, कटे हुए हरे धनिया। उसके बाद मैंने इसमें ऐड किया है थोड़ी सी मिक्सचर नमकीन या फिर नवरत्न नमकीन जो आपके पास अवेलेबल हो। उसके बाद मैंने इसमें ऐड की है ज़ीरो साइज़ नमकीन। अब सारे ड्राई इंग्रेडिएंट्स डालने के बाद में हम डालेंगे इसमें चटनियाँ। सबसे पहले मैं इसमें डाल रही हूँ हरी चटनी और इसके बाद डालेंगे खट्टी मीठी चटनी। अब इन सब इंग्रेडिएंट्स को डालने के बाद हमें इसे स्पून से अच्छे से मिक्स करना है। आप चाहें तो इसमें थोड़ा सा लेमन जूस भी डाल सकते हैं। सो, अब ये अच्छे से मिक्स हो चुकी है। अब बारी आती है इसकी प्लेटिंग करने की। अब एक प्लेट में अच्छे से हमें भेलपुरी को स्प्रेड कर देना है। अब प्लेट में डालने के बाद बारी आती है इस पर फिर से थोड़ी सी ज़ीरो साइज़ नमकीन को स्प्रिंकल करने की। और ज़ीरो साइज़ नमकीन डालने के बाद हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा फ्रेश धनिया। सो अब इसके बाद फाइनली हमारी भेलपुरी बनके रेडी है। So I hope you enjoyed this recipe. So इस रेसिपी को लाइक एंड शेयर करना बिल्कुल मत भूलना। And thanks for watching my video.